हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल Neelam mishra blog में। तो यहाँ पे शाम का टाइम है फ्रेंड्स, और जो भी कपड़ा हमने मॉर्निंग में धुला था तो सब कुछ हटा दिया था, बस थोड़ा सा कपड़ा यहाँ रह गया है तो इसको भी उतार लेते हैं। अब मिलते हैं आप लोगों से मॉर्निंग में, क्योंकि शाम से ही हमने ब्लॉग का स्टार्ट कर दिया था और यहाँ मॉर्निंग का टाइम हो चुका है। तो हम यहाँ चाय चढ़ा दिए हैं और देखिए दूध हमारा उबल गया था और उसी में चाय पत्ती डाल दिए तो थोड़ा सा दूध भी बाहर गिर गया। और यहाँ चाय छान लेते हैं, बच्चों को दे दिया है क्योंकि बच्चे भी उठ चुके हैं। और यहाँ टाइम देख सकते हैं आप लोग, तो पाँच बज के बीस मिनट हो रहे हैं, बस दो मिनट ही बाकी है। तो क्योंकि आज बच्चे भी जल्दी उठ गए और मॉर्निंग वॉक के लिए गए थे तो इसलिए थोड़ा जल्दी उठ गए। और बाहर देख सकते हैं अभी मॉर्निंग वॉक से आए हैं सनी के पापा, चाय वगैरह हम लोगों का हो चुका है। तो बाहर का व्यू भी देख लीजिए, काफ़ी अंधेरा था। और यहाँ हम लोग कुछ टाइम तक अपना बैठे और इसके बाद से आ गए हैं इधर, क्योंकि पीछे का झाड़ू वगैरह सब ख़त्म हो चुका है, हो चुका है। और बस यहाँ का थोड़ा सा झाड़ू लगाना है। तो साइकिल है, इसको पहले हटा देते हैं क्योंकि सनी सामने ही ला के रख देता है। और यहाँ बाइक है तो थोड़ा साइड में है और जहाँ जहाँ खाली है बस वहाँ ही झाड़ू लगा लेंगे। तो बस चलते हैं झाड़ू लगाने। और यहाँ देखिए सौरभ दिखा रहा है आप लोगों को दही। तो आज सौरभ को दही खाने का मन हो गया मॉर्निंग में ही, तो दही लेके जा रहा है बाहर और बैठ के आराम से खाएगा। और यहाँ मैं अपना झाड़ू ख़त्म करके चलते हैं, नहा लेते हैं सीधे। और नहाने के बाद से फिर वही खाना पीना का तैयारी होगा तो बनेगा, क्योंकि मॉर्निंग का टाइम है तो यही सब काम होता है मॉर्निंग में। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत देख सकते हैं लकड़ी सृष्टि इस जो टांगा होता है उससे थोड़ा छोटा छोटा लकड़ी कर रही थी। और देख सकते हैं फूट भी गया है क्योंकि ईंटा यहाँ फैलाया गया था तो थोड़ा आ, सीमेंट वगैरह मसाला यहीं बन रहे थे जब रूम बन रहा था तो। तो सृष्टि यहाँ पे थोड़ा सा शरारत कर दी है तो थोड़ा सा फूट गया है। तो यहाँ पे जो भी कचरा है सीधे मैं उधर ही कर देती हूँ तालाब की तरफ, क्योंकि सारा कचरा मेरा उधर ही जाता है। जो रूम से लेके आते हैं वो कचरा वो भी तालाब में ही जाता है। तो यहाँ तालाब की तरफ जो भी है इसको सीधे इसी तरह से करते चले जाएंगे। और यहाँ सौरभ कुछ लेके आ रहा है तो बाहर से। और यहाँ देख सकते हैं मॉर्निंग का टाइम है तो कितना प्यारा तालाब का नज़ारा दिख रहा है और अच्छा लगता है मॉर्निंग में। मॉर्निंग हो या पूरे दिन में इधर का तो व्यू बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ देख सकते हैं तालाब पूरा भर गया है बारिश की वजह से और रास्ता थोड़ा सा भी नहीं बचा है जाने के लिए, पीछे बहुत थोड़ा सा है। और अब आ गए हैं चूल्हे के पास और यहाँ देख सकते हैं करेला है, आलू है और हमने धुल के इसमें पानी डाल दिया है। चलते हैं चूल्हा जलाने और चूल्हा जला के इसको हम रख देंगे, उबलते रहेगा और तब तक हम नहा लेंगे क्योंकि आज पहले हमको भरता ही बनाना है। आज करेला और आलू इसमें उबाल रहे हैं तो करेला का भरता अलग बनेगा और आलू उबाल दे रहे हैं उसके साथ साथ क्योंकि भूजना नहीं पड़ेगा और बैगन टमाटर भूज के आलू बैगन टमाटर का भरता अलग बनेगा। और यही कुछ है आज। और मॉर्निंग में रोटी सेक देंगे तो बच्चे लोग अपना खा के चले जाएंगे स्कूल। और आज है मंडे, तो मंडे का ब्लॉग आप लोगों को मंडे को ही मिलेगा। आज देखते हैं कब तक मिल जाता है क्योंकि मॉर्निंग में बहुत सारे काम होते हैं जो निपटाते निपटाते हमको टाइम लग ही जाता है और उसमें अब अपने वीडियो का काम भी करना पड़ता है तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है। और मेरे ब्लॉग का टाइम है, मैं ठीक बारह बजे तक अपना ब्लॉग दे देती हूँ टाइम पे। कभी-कभी ऐसा हो जाता है थोड़ा बहुत लेट हो जाता है। और यहाँ पे मैं बैगन भूज रही हूँ और देख सकते हैं टोप में क्लियर दिख नहीं रहा है, वहाँ हमने करेला का भरता बना दिया है। और यहाँ मैं थोड़ा सा सरसों का साग मुझे मिल गया तो वही मैं कट कर रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा सरसों आ, हो गया था, जा बारिश का सीज़न है तो कुछ भी हरा सब्जी हो जाएगा, तो वही मैं अपने लिए तवे पे बना ली हूँ। और अभी उसको मैं अच्छे से बनाऊंगी क्योंकि सब कुछ डाल दिया है, बस उसको मुझे थोड़ा सा मिक्स करना है। और यहाँ देख सकते हैं मिक्सी में डाल के हमने मिक्स कर दिया है और काफ़ी टेस्टी बना था, बहुत ही अच्छा लग रहा था खाने में। चावल के साथ मुझे अच्छा लगता है सरसों का साग, तो यही। और यहाँ पे रोटी सिक रहा है क्योंकि करेला का और आलू बैंगन टमाटर का दोनों अलग-अलग हमने उस भरते को बना लिया है, जो कि चोखा भी बोलते हैं गांव में। और गांव का यही रियल लाइफ है फ्रेंड्स, क्योंकि सब कुछ जो भी कुछ होता है हमारे लाइफ में, जैसा भी हमारा हमारे gaon ka rahan sahan है मेरा, जैसे भी कुछ जैसे भी रहती हूँ ब्लॉग में आ जाती हूँ, कोई भी दिखावा नहीं है, कोई भी वो नहीं है कि ऐसे चलें वैसे। तो बस प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करिए, यही रिक्वेस्ट है आप लोगों से। चैनल को सब्सक्राइब।
चलिए फ्रेंड्स, यहीं पे वीडियो का एंड भी करते हैं। उससे पहले चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगेगी तो एक लाइक और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी करिएगा। मिलते हैं फिर किसी अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ। Bye bye, thank you video देखने के लिए।